जै शनी देवाए नमः नमस्कार मित्रों, जै माता दी स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल बालाजी एस्ट्रोलोजी में तो कन्या राशिवालों, आखिर कैसे रहेंगे? आने वाले 24 घंटे आप लोगों के लिए मित्रों, आपका जीवन में एक बहुत बड़ा चमतकार होने जा रहा है और यह चमतकार कल यूग का सबसे बड़ा चमतकार होगा पूरे 99 सालों के बाद महासन्योग बढ़ रहा है अगर आप इस वीडियो को आज अंत तक पूरा देख लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन के सारे दुख और दर्द दूर हो जाएंगे क्योंकि सटीक ग्रह गोचर की छाल के आधार पर हम आपको एक-एक बात बताने वाले हैं हमारे गुरु जी ने बड़ी ही महनत से आप सभी के लिए इस विशेश वीडियो का निर्मान किया है तो अंत तक अवश्य बने रहिएगा सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बार ओम शनिश्चराय नमह अवश्य ही लिखती जिएगा तो आएए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से तो मित्रो हमारे गुरुजी कहते हैं कि जब हमारे दांत नहीं थे तो भी हमारे आहार की व्यवस्था माता के दूध के रूप में प्रभु ने की थी तो जब दांत आ गए हैं, तो भी प्रभू हमारे आहार की व्यवस्था करेंगे ये ध्रिण विश्वास हमें जीवन में सदैव होना चाहिए मित्रों चाहे कितनी भी मुश्किल परिस्थिती हो, चाहे कैसा भी समय हो हर परिस्थिती और हर समय हमें प्रभू पर डट कर विश्वास रखना चाहिए तो गुरुजी का ये घ्यान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा तो आएए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाय बिना बात करते हैं अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की मित्रो इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि सबकी स्वभाव के चलते आपको हार का मुह देखना पड़ डियेच सकता है और यह बात भली भांती समझ लें कि दुख की घड़ी में आपका संचित धन ही आपके काम आएगा इसलिए अपने धन को संचय करने का विचार बनाएं मित्रो क्योंकि आने वाले समय में आपको पैसों की एहमियत समझ आने वाली है आप देखेंगे कि जीवन के लिए कितना पैसा जरूरी है इसलिए फिजूल खर्ची पर जितना जल्दी हो सके आपको पूर्ण विराम लगा देना है और अपने धन पर पूरी तरह से नियंतरन करना पढ़ेगा और मित्रो आपकी सबसे बढ़ी एक आदत ये है जो पूरी है कि आप हर किसी को शक की नजर से देखते हैं जरूरी नहीं है कि जीवन में आप जिसके जितने करीब रहेंगे उसे उतनी ही शक की नजर से देखेंगे सब को प्यार से पेश आएं मित्रो और सब के साथ अच्छा एवं मधुर व्यवहार बना कर रखें अपने बच्चों के लिए योजना बनाने के लिहाज से यह समय बहुत अच्छा है बच्चों को यदि आप विदेश कहीं बाहर जाने की सोच रहे हैं या योजना बना रहे हैं, तो भेज सकते हैं मित्रों, परिवार की राय लेकर, अपनी जीवन संगिनी की राय लेकर आपको बता देते हैं कि इस समय के अंतराल में किसी दिल्चस्प, कोई ऐसा इंसान, जिससे मिलकर आपका दिल गदगद हो जाएगा उससे मिलने की प्रबल संभावना है, और लंबित पढ़ी योजनाएं पूरी होने की दिशा में आगे बरहेगी यानि की जो योजनाएं लंबे समय से रुकी हुई हैं और उनके आगे बरहने की अब तक आपको कोई भी मार्ग नहीं मिले हैं, तो ग्रह सपष्ट इशारे कर रहे हैं संकेत दे रहे हैं कि उन योजनाओं को मूर्त रूप देने का समय आ गया है आप कोई नई पुस्तक खरीद कर किसी कमरे में खुद को बंद करके पूरा समय गुजार सकते हैं और यह समय जीवन में आपको बहुत बर्या अनुभव देगा मित्रो यह समय एक तरह से वैवाहिक जीवन के लिए भी बहुत बहतरीन रहने वाला है आप देखेंगे कि आपका जीवन साथ ही आपके लिए हर वो चीज करेगा जिसकी आप अपेक्षा रखते हैं मित्रो घर में जब भी या फिर बैठे रहें जीवन में यदि शान्ती नहीं मिल रहे तो इस मंत्र का जब भी मौका मिले मन में जाप करते रहें बोल कर जाप करते रहें ये कुछ ऐसे चोटे चोटे मंत्र है जो जीवन में साकारातमक उर्जा भरने का काम करते हैं और कभी भी हमारी सोच को नकारातमक नहीं होने देते हैं मित्रो दूसरों की इच्छाएं आपका ख्याल रखने की इच्छा से टकराएगी अब चूंकि आप इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आप लोगों की भावनाओं का ध्यान रखेंगे लोगों की भावनाओं का ख्याल रखेंगे तो हर कोई व्यक्ति आप से जुड़ना पसंद करेगा और हर कोई व्यक्ति आपको जिन्दगी में अहमियत देगा अपने जजबातों को बांधे नहीं और वे काम करें जिससे आपको सुकून मिले अर्थात, मित्रों, जिन कामों को करने से हमें खुशियां मिलती हैं अब जो मित्र आपको लाब हो रहा है, उस लाब को आप कहीं प्रॉपर्टी या घर खरीदने में निवेश कर सकते हैं क्योंकि समय उत्तम चल रहा है और इस समय के अंतराल में आप जीवन के हर्व सुख का अनुभव करेंगे जिन सुखों की प्राप्ति आप चाहते हैं मित्रों, बहुत बेहतरीन बेहतरीन संभावनाएं बन रही हैं जीवन में अपने सामाजिक जीवन को दरकिनार न करें और अपनी व्यस्त दिन चर्या में से थोड़ा सा समय निकाल कर अपने परिवार के साथ किसी आयोजन में शिरकट करें ये न सिर्फ आपका दबाव कम करेगा बलकि आपकी जिंजक भी मिटा देगा मित्रों और रुमानी यादें आपके उपर च्छाई रहेगी ये उन उम्दा दिनों में से एक दिन है जब कार्यक्षेतर में आप अच्छा महसूस करेंगे आपके सहकर्मी आपके काम की तारीफ करेंगे और आपका बॉस भी आपसे बहुत ज्यादा खुश होगा और खुश होकर आपके लिए उन्नती और पदोन्नती के मार्ग खोल सकता है तो मित्रो हमारे गुरुजी कहते हैं कि पेट में गया जहर सिर्फ एक व्यक्ति को मारता है और कान में गया जहर सेगधो रिष्टो को मारता है तो मित्रो यदि आप कभी भी अपने कान से कोई भी सही या गलत बात सुने तो उस पर अच्छे से विचार अवश्य करना क्योंकि कभी-कभी जो बातें सुनी होती है वह हमेशा सच नहीं होती है और कुछ बातें हमारे कानों में ऐसी बोली जाती है जिन पर हम आँख मूंद कर ना तो भरोसा कर सकते हैं और ना ही विश्वास दिखा सकते हैं तो हमेशा ध्यान रखिएगा मित्रो गुरुजी का ये ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा गुरुजी का ये ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा तो मित्रो आपका कन्फ्यूजन बढधा रहेगा अर्थात कन्फ्यूजन के चलते कुछ निर्णय टालने पडड़ड़ी एच सकते हैं तो ये आपके लिए सही साबित होगा क्योंकि अभी परिस्थितियां आपके अनुकूल नहीं हैं अर्थात मित्र परिस्थितियां जो हैं थोड़ी सी डगमगा रही हैं स्थिर नहीं हैं ना तो इधर की ओर हैं नहीं उधर की ओर साथ ही मित्रो ध्यान रखिएगा कि विद्यार्थियों को अधिक मेहनत करनी पढ़ डियेट सकती है लेकिन जितनी मेहनत करेंगे उतने ही सफलता आपके पैरों में होगी और मित्रों अपने लक्षे तक पहुँचने के लिए किसी रिष्टे को लेकर परेशान हैं तो उन्हें व्यक्त अवश्य करें साथी जिस परिस्थिती से बचने का प्रयास कर रहे हैं उसका सामना कर लेंगे तो मन की शान्ती आएगी और मित्रों आपको अपने साथी के साथ मन की बातें खुल कर साज़ा करनी चाहिए अर्थात, आपका साथी आपसे क्या कहना चाह रहा है किस विशय पर आपसे बात करना चाह रहा है इन समस्त बातों को आपको ध्यान से सुन लेना है साथी, आपको थौढधा, मोटिवेशन होने की भी आवश्यक्ता है जी हां मित्रों, आपके लिए संकेत है कुछ पुरानी चीजों और पुराने लोगों का साथ छूटने का तो इस परिस्तिति का शोक न मनाएं संभव है, आपके मन में निराशा तो है, लेकिन यह समय आपके लिए परिवर्तन वाला है अर्थात, जो परिवर्तन आप अपने जीवन में करेंगे, वही लेकर आगे बढ़ेंगे इसलिए अब हमें अपने जीवन में ध्यान रखिएगा साथ ही सोच समझ कर कोई बात कहें क्योंकि किसी पुराने मित्र से रिष्टे सुधारने का भी मौका आपको मिलेगा और मित्रो ध्यान रखिएगा कि थोड़ा समय जो है रिष्टों के लिए अवश्य निकाले ऐसे में आपको किसी पुरानी चिंता या डर से मुक्ती भी मिल सकती है फिर रिष्टों में आपको लाभ मिलेगा और मित्रों से सहयोग भी मिलेगा और मित्रों आप खुद के लिए और परिवार के लिए ज्यादा समय निकालें क्योंकि यही समय है जो आप अपने लिए कुछ कर पाएंगे और मित्र आपको आपकी एकागरता बढ़ाने की बहुत जरूरत है। लेकिन जीवन शैली में किया गया सुधार आपको मानसिक, शारीरिक और आध्यात्मिक स्तर पर बेहतर बनाएगा और नए काम की जिम्मेदारी निभाते समय आपको अप्यश मिल सकता है। इसलिए इस समय मित्रों, तनाव से बचें और नए काम की जिम्मेदारी आपको मिलेगी। मन चाहे व्यक्ति से प्रपोजल प्राप्त हो सकता है, लेकिन इसे स्वीकार करने में आप विचार जरूर करें। मित्रों, क्योंकि इस प्रपोजल को प्राप्त होने के बाद आपके जीवन में कुछ, तकलीफें और कुछ दिक्कतें भी उत्पन्न होगी। मित्रों, सकारात्मक परिस्थिती अचानक नकारात्मक मौद्ध ले सकती है, लेकिन तनाव से बचना होगा। आपको सलाह दी जाती है, और इस परिस्थिती से खुद को निकालने के लिए तुरंत प्रैत्न करना शुरू कर दें, क्योंकि ज्यादा देर हो गई। मित्रों, तो इस से आपको बहुत सारी तकलीफों का सामना करना पढ़ेगा। किसी और व्यक्ति की वजह से नुकसान होने की आशंका बन रही है, और ध्यान रखिएगा कि व्यापार से संबंधित लोगों को नुकसान होने की आशंका बन रही है, पैनी नजर रखनी होगी, व्यापार में किसी भी तरह की कोई भी तकलीफ न हो, इस बात का भी ध्यान जगहे पर चोरी या वस्तु लापता होने की संभावना बन रही है। मित्रो, पार्टनर किसी और व्यक्ती की तरफ आकर्शित हो सकता है। पार्टनर और रिलेशन्शिप के लिए विश्वास कम न होने दे। क्योंकि जब आपके विश्वास में कमी आएगी मित्रो, तब आपके रिष्टों में भी दरार आएगी और पेट की जलन और एसीडीटी के कारण सेहत बिगड़ सकती है। पुरानी बातों को छोड़ कर आगे बढ़ने की कोशिश करें। क्योंकि मित्र जीवन में यह बदलाव लाते समय आपको बेचैनी महसूस हो सकती है। लेकिन खुद के निर्णय पर ठिके रहना आपके लिए आवश्यक है। और सही गलत का अंदाजा लगाकर खुद के लिए सही परिस्थिती बनाने की कोशिश करें। क्योंकि मित्रो जब तक आपको सही और गलत का अनुमान नहीं लगा पाएंगे, तब तक आपके जीवन में कुछ भी सही नहीं होगा। इसलिए मित्रो इस अनुभव को प्राप्त करने की आपको बहुत आवश्यक्ता है। विदेश में कार्य करने का प्रस्ताव आपको प्राप्त हो सकता है। इसे स्वीकारना, यानकरना या आप पर निर्भर करता है। और मित्रो स्थिती कठिन होने के बाद भी पार्टनर पूरे संयम के साथ आपका सहयोग करेंगे और उनके सहयोग से मित्रो आप अपने जीवन में कई हद तक आगे भी बढ़ेंगे। महत्वपूर्ण कामों को पूरा करते समय अनेक प्रकार के प्रलोभन मिल सकते हैं। ध्यान रहे कि आपकी एकागरता भंग ना हो नहीं आपके काम की क्वालिटी पर इसका असर हो और परिवार के लोगों से आपकी अपेक्षा बढ़ती हुई नजर आएगी। मित्र काम संबंधित टार्गेट पूरा करने के लिए अधिक मेहनत करने की आवश्यक्ता है एवं अंतिम समय में काम बिगड़ने की आशंका भी बन रही है। इसलिए मित्रो काम को बहुत ही सावधानी से करने की सलाह दी जाती है। और जिस व्यक्ति को आप चाहते हैं वह केवल एक तरफा प्रेम ही है। इस बात का एहसास भी आपको जल्दी होगा। लेकिन मित्रो ध्यान रखिएगा कि एक तरफा प्रेम ज्यादा समय तक नहीं टिकता है। साथ ही खुद के निर्णय पर टिके न रहने की वजह से आपको पच्चतावा महसूस हो सकता है। साथ में खुद के लिए रोश बढ़ता हुआ नजर आएगा। इसलिए मित्र सही निर्णय लेकर परिस्तितियों को सुधारने की कोशिश करें। और निर्णय पर टिके रहने के लिए मनोबल को भी बढ़ाने की आवश्यक्ता है। आगे कुछ साथानियां भी बताने वाले हैं। ध्यान से सुनना मेरे प्यारे दोस्तों, गुरुजी के एक छोटे से उपाए से। तो मित्रों हमारे गुरुजी बताते हैं कि यदि आपके जीवन में धन से संबंधित कोई समस्याएं आ रही है, तो धन लाभ के लिए ब्रहस्पती के उपाए याने की आप हर शुक्रवार को, मा लक्ष्मी को, तुलसी की मंजरी चढ़ाएंगे, तो इससे धन का आगमन होने के साथ सदैव माता लक्ष्मी की कृपा द्रिष्टी भी बनी रहेगी। मित्रो कुछ नहीं करना है, कोई लाखो करोड़ो रुपये का उपाए नहीं है, मंजरी चरहानी है, तुलसी जी की मा, लक्ष्मी जी को सदैव कृपा आशिरवाद बना रहेगा। तो आईए, अब बात करते हैं, अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। आपका तल्ख रवईया दोस्तों के लिए परेशानी पैदा कर सकता है, इसलिए अपने रवईये में जल्द से जल्द सुधार लेकर आएं। मित्रों सबसे अच्छे से पेश आना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, और रात के समय आपको धनलाब होने की पूरी सं जहां से आपको दोगुना मिले और ऐसी कोई योजना आए। ऐसा कोई मौका जल्द ही आपके हाथ लगने वाला है। मित्रों, अब चूंकि थोड़ा सा परिवारिक जीवन की ओर चलें, तो अपने माता-पिता की सेहत का खास खयाल रखने की आपको बहुत ज्यादा चलाह लेनी चाहिए। जानते हैं कि आपको कहीं न कहीं से शुरुआत करनी होगी। इसलिए सकारात्मक सोचें और प्रयास अभी से ही शुरू कर दें ताकि मित्रों आपको डेटिंग के लिए भी वक्त मिल जाए। जीवन साथी के लिए भी वक्त मिल जाए। संतान के लिए भी वक्त मिल क्योंकि वक्त बहुत कीमती है, इसलिए सकारात्मक सोच के साथ अपने जरूरी कामों को निपटा. पडोसियों का दखल शादी शुदा जिंदगी में दिक्कत पैदा करने की कोशिश कर सकता है. मित्रो ध्यान रखिएगा कि चाहे रिष्टा केसा भी हो, अगर बाहरी व्यक् नहीं तो समस्या हो सकती है. यदि आप किसी यात्रा पर जाएं तो उसमें प्लानिंग करके जाएं तो आपके लिए बेहतर रहेगा. आए चमतकारी उपाय हम आपको बताते हैं. मकर संक्रांती पर आप कुछ उपाय कर, जीवन में सुख शान्ती और सम्रिध्ध की प्राप होता है. ये उपाय करने से सौभाग्य की प्राप्ती होती है. मकर संक्रांती के दिन दान करना काफी शुभ माना जाता है. इस दिन आप तिल, कंबल, लाल कपड़ा, लाल मिठाई, मूंग फली, चावल, मूंग की दाल की खिचड़ी, गुढ़ और काली उड़त का जरूरत मंदों को दान दें. इससे आपकी आर्थिक स्थिती हमेशा अच्छी रहेगी. ऐसी घटना होने वाली है, जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे. जी हां दोस्तों, यदि आप वक्त रहते नहीं संभले, तो आने वाला समय आपके लिए बहुत ही भायानक र बदल देगा. आपकी सारी मुसीबतیں दूर कर देगा. बस आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा. वीडियो की शुरुआत करने से पहले माता भद्रकाली के सभी सच्चे भक्त. इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मात भद्रकाली जरूर लिखें. मातारानी के आशीरवाद से आपके जीवन के सारे संकट दूर होंगे. तो वीडियो को लाइक करकर कमेंट बॉक्स में जय माता भद्रकाली जरूर लिखें दोस्तों. वीडियो पूरा देखिएगा. बाद में मत कहिएगा कि गुरुजी आपन सावधान नहीं किया क्योंकि बहुत से जातक आधा अधूरा वीडियो देखते हैं और फिर बाद में पच्चताते हैं. इसी लिए हम आपको एक चेतावनी दे दे की अंत तक देखिएगा तो आपको अपने सभी प्रशनों के जवाब मिलेंगे दोस्तों. यह समय आप सभी इस समय आप पर बहुत बड़ा वार कर सकते हैं. आपका जीवन पूरी तरीके से तहस नहस बरबाद कर सकते हैं. आपको किसी को हलके में नहीं लेना है. अपनी जो गुप्त बातें हैं, वह किसी को ना बताएं. जी हाँ दोस्तों, कई बार आप ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसके कारण आपके दुश्मनों को आपकी सारी बातें, आपके सारे राज पता लग जाते हैं. जिसके कारण वह आपके खिलाफ बहुत बड़ा शड़यंत्र रहते हैं. और फिर आपको जीवन में कभी दो बारा मौका नहीं मिलता. इसलिए जितना हो सके, इन दिनों में आप अपनी बातों को गुप्त से भी गुप्त रखने का प्रयास करें. साथ ही दोस्तों, पैसों के मामलों में समय काफी गंभीर रहेगा. सोच समझ कर आपको पैसा खर्च करना होगा. कुछ लोग आपके पैसों पर बुरी नजर डाल सकते हैं. जी हाँ दोस्तों, आपकी धन दौलत पर आपके अपने ही परिवार के लोग बुरी नजर डालेंगे और उसे लूटने का प्रयास करेंगे. लेकिन आपको अपना पैसा अपनी धन दौलत बचा कर चलना होगा. यदि आपको किसी पर शक होता है, तो उसे जितना हो सके, दुनिया बना कर चले. वैसे इन दिनों में हो सकता है कि आपका शक किसने किसी पर जाए. आपको लगे कि यह व्यक्ति मुझे शायद धोका दे सकता है. तो ऐसे लोगों से आप जितना हो सके, दूर रहे, ऐसे लोगों से बच कर रहे. साथ ही दोस्तों, आपको बता दे. परिवार वालों के साथ कहीं ब अब कोई गलती ना करें, अपने अपने जीवन में, दोस्तों, कई सारी गलती कई बार करी है, जिनके बहुत ही बुरे परिणाम आपको भगतने भी पड़े हैं, लेकिन अब मैं आपसे यही करूँगा, कि आप कोई भी निर्णय ले, तो सोच समझ कर ली हो सके, तो किसी ना सोचे समझे कोई फैसला लेते हैं, तो आपको बाद में बहुत ज्यादा पच्चतावा होता है, बाद में बहुत ज्यादा आपको दिक्कत होगा, सामना भी करना पड़ता है, साथ ही साजेदारी में व्यापार कर रहे जातक अपने पार्टनर पर आज बंद करकर भरोस करने की भूल नहीं करना है, दोस्तों अब आप निश्चिंत रहिए, अब आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर पाएगा, खुश रहे दोस्तों, आईए इसी के साथ जानते हैं, आपके लिए नौकरी व्यापार, लेन देन परिवार और मित्रों के साथ संबंध, सेहत और दिन भर में होने वाली शुब अशुब घटनाओं के भविश्य फल के बारे में इस राशिफल को सुनकर आप अपनी दैनिक योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे, जैसे दैनिक फल ग्रह नक्षत्र की चाल के आधार पर आपको यह बताएगा कि आज के दिन आपके सितारे आपके अनुकूल हैं या नहीं? आज आपको किन चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है? या फिर किस तरह के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं? दैनिक राशिफल को पढ़कर आप दोनों ही परिस्थिति अवसर और चुनौतियों के लिए तैयार हो सक गुरू ब्रहस्पती की यह द्रिष्टियां बेहद अहम मानी जा रहे हैं, साथ ही गुरू ग्रह के संचरण का प्रभाव सभी राशियों पर देखने को मिलेगा. लेकिन तीन राशियां ऐसी हैं, जनकी इस समय किस्मत चमक सकती है, जिन में आप भी एक ऐसी राशिवाले हैं, जिनकी किस्मत चमक केगी. साथ ही इन लोगों को कि धन दौलत में अपार बढ़ोतरी हो सकती है. आप लोगों के लिए गुरू ग्रह का लाभकारी साबित हो सकता क्योंकि गुरु ग्रह आपकी राशि से ग्यारावे भाव में भ्रम्ण कर रहे हैं। इस अवधी में आपको भाग्य का साथ मिलने से आपके लिए लाब और उन्नती के कई अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, साथ ही आए के नए स्त्रोध बनेंगे। साथ ही आपको सभी कार्यों में सफलता मिलेगी। साथ ही अगर आप शेर बाजार, सट्टा और लौट्री में धन का निवेश करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं। लाब के योग हैं, इसलिए इस समय आपको किस्म का साथ मिलेगा। साथ ही इस राके जो लोग उच्च शिक्षा हासिल करना चाहते हैं, यह अवधी उनके पक्ष में रहने वाली है। करियर में भी आपको एक के बाद एक सफलता मिलेगी। वहीं आपके घर या परिवार में कोई धार्मिक या मांगलिक कार्यकरम हो सकता है। साथ ही इस समय आप काम कारोबार के संबंध से यात्रा भी कर सकते हैं, जो शुब रहेंगी। वहीं इस समय नौकरी पेशा लोगों की पदोननती हो सकती है। इस दोरान आपकी जान पहचान उच्च प्रतिष्ठित लोगों से देखने को मिलेगी। आपके लिए इस दोरान लंबी दूरी की यात्रा के योग भी बन रहे हैं। वहीं आपको समय समय पर आकस्मिक धन लाब होगा। साथ ही इस दोरान आपकी वानी में प्रभाव बढ़ेगा, जिससे लोग इंप्रेस होंगे। वहीं आर्थिक स्थिती में भी सुधार आएगा। साथ ही भाग्य का साथ मिलने से आपके लिए उन्नती के द्वार वियापारियों को इस समय अच्छा धन लाब हो सकता है। रिष्टे में नर्मी से पेश आएं और अहंकार को दूर रखें। आज आप अपना आपन खोए और आपका ध्यान प्रेम संबंध को जारी रखने पर होना चाहिए। विवाहित कुम्भ राश्य के जातकों को यह स अच्छा साल नहीं हैं। कुम्भ राशी की महिलाएं। दिन के दूसरे भाग में किसी प्रपोजल की उम्मीद कर सकती हैं। करियर राशिफल नौकरी के मामले में आप अच्छे हैं, जो लोग बदलने के इच्छुक हैं। वे दिन के पहले भाग में नोटिस दे सकते हैं और जॉब पोर्टल पर प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं। दिन खत्म होने से पहले इंटरव्यू कॉल आ सकती है। यदि आज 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 कोई इंटरव्यू निर्धारित है, तो परिणाम के बारे में आश्वस्त रहे। चमडा कपडे हार्डवेर, सेवाओं और भोजन जैसे कारोबार से जुड़े व्यवसाईयों को आज कड़ी मेहनत करने की जरूरत है। मोटरों के माध्यम से आज कुछ अतिरिक्त धनराशी भी आ सकती है। बेवजह का चिंतक करने से आपको इस समय बचाना होगा। बिजनेस में आपको अचानक से ग्राहकों की संख्या में वृद्धि होता नजर आएगी जहां पर आप अच्छा मुनाफ़ा भी काम आएंगे और कई सारी चीजों का आप आनंद भी लेंगे। आपका यह जो समय है वह पहले के मुकाबले तो अच्छा साबित होने वाला है। दिया दोस्तों और वही आपको बता दें कि यदि आपके घर परिवार में किसी व्यक्ति के साथ कोई मनमठ चल रहा है, कोई वाद विवाद चल रहा है, ये कोई संपत्ति से जुड़ा विवादित मामला है, तो वह मामले अब समाप्त होंगे। घर परिवार का चल रहा, क्लैश अब दूर होगा जो लोग नया जमीन जायदाद वाहन खरीदने का सपना देख रहे हैं उनकी इच्छा पूरी होने वाली है दिया दोस्तों आप जल्द ही इन चीजों में से किसी भी चीज की खरीदारी कर सकते हैं ये जो समय है वह आपको बहुत आगे लेकर जाने वाला है यदि किसी व्यक्ती के साथ कुछ तरह की तनातनी चल रही है जिससे आप दिल से प्रेम करते हैं उनसे आपको इस विवाद को खत्म करने की कोशिश भी करनी चाहिए दोस्तों इस समय आपको बता दें बिलकुल भी नहीं तो इससे समस्याएं आपको भी होंगी बेवजह का विवाद और भी ज्यादा बड़ा हो जाएगा आप वैसे भी लड़ाई जगडे में पढ़ने बिलकुल पसंद नहीं करते हैं तो इस बात का ध्यान रखिएगा हो सकता है कि आपका कोई मित्र ही आपको किसी लड़ाई जगडे में पढ़ने की कोशिश करें आप अपना समय जितना हो सके अपने परिवार वालों के साथ बताएं तो आपका मन भी खुश रहेगा और आप इन विवादों से भी दूर रहेंगे दोस्तों, इस समय आप काम किसी से कहीं दूर यात्रा पर जा सकते हैं लोगों की बातों की वजह से आप अपने लक्ष्य से भटक, दूसरों की बातों पर ध्यान ना दें वरना नुकसान हो सकता है किसी भी नकारात्मक बात के लिए वक्त जाया ना करें और हाँ दोस्तों, इन बातों का भी ध्यान रखें, कि सिर्फ आप जानते हैं कि आप के लिए क्या बेहतर है, इसलिए मजबूत और स्पष्टवादी बनें, तथा फैसले तुरंत लें, और उनके परिणामों का सामना करने के लिए तैयार रहें, अगर आप छात रहें, और विदेशों में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं, तो घर की आर्तिक तंगी आज आपके माथे पर शिकन ला सकती है, जितना आपने सोचा था, आपका भाई उससे ज्यादा मददगार साबित होगा, आज रोमान्स आपके दिलो दिमाग पर छाया रहेगा, व्यावसाइक सा आजीदार सहयोग करेंगे, और आप साथ मिलकर टल आ रहे कामों को पूरा कर सकते हैं, आपका कम्यूनिकेशन और काम करने की क्षमता असरदार सिद्ध होंगे, कोई पुराना दोस्त, अपने साथ, आपके जीवन साथ ही के पुराने यादगार किस से लेकर आ सकता है, तथ कोई जिसे आप जानते हैं, मामलों को जरूरत से ज्यादा गंभीरता से लेगा, और घर में थोड़ा बहुत तनाव भी पैदा होगा, अपने दोस्त से बहुत लंबे समय बाद मिलने का खयाल आपके दिल की ढखन को बढ़ा सकता है, ऐसे लोगों से साथ जुड़ने जो स् अधिक समय जाया कर सकते हैं, यह दिन आपके सामान ने वैवाहिक जीवन से कुछ हट कर होने वाला है, आपको अपने जीवन साथी की और से कुछ खास देखने को मिल सकता है, और हाँ, आपका बच्चों जैसा भोला सुभाव फिर सतह पर आ जाएगा, और आप शरारती मनो दशा में होंगे, आपका धन कहां खर्च हो रहा है, इस पर आपको नजर बनाये रखने की जरूरत है, नहीं तो आने वाले समय में आपको परेशानी हो सकती है, जितना आपने सोचा था, आपका भाई उससे ज्यादा मददगार साबित होगा, आपके प्यार के रिष्टे म एक जादूई एहसास चा रहा है, इसकी खुबसूरती महसूस करें, दफ्तर में जिसके साथ आपकी सबसे कम बनती है, उससे अच्छी बातचीत हो सकती है, घर से बाहर निकल कर, आज आप खुली हवाओं में टहलना पसंद करेंगे, आज आपका मन शांत होगा, जिसका फा जोस्तों, अपना धहरे नक होए, खास तोर पर मुश्किल हालात में रियल एस्टेट संबंधी निवेश, आपको अच्छा खासा मुनाफ़ा देंगे, जीवन साथ ही आपका ख्याल रखेगा, संभव है कि कोई आपसे अपने प्यार का इजहार करे, कुछ लोगों को व्या प्लान चौपट हो सकता है, आपके आसपास के लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं, जिसके चलते आपका जीवन साथ ही आपकी तरफ फिर से आकरशित महसूस करेगा, तथा जानकारी के लिए आपको हम यह भी बता दें, कि आपके अफसर आपसे पुरानी रंजिश निकालने के लि खुश रहे, क्योंकि इससे आपको नया उत्साह मिलेगा, तथा आज आप काफी आवेग में रहेंगे, और आपका स्वास्थ्य और फिट रहने की इच्छा भी इसका अपवाद नहीं होंगे, वर्टिकल बार, इसी के चलते, आज आप अपने एक्सरसाइज कारेक्रम के द अपनाव धुल जाएगा, आप उर्जा से भरे और खुद को हर स्थिती के लिए तैयार पाएंगे, उस साथी में दोस्तों, आप हाल फिल हाल अपने जीवन में हर तरह के संबंधों को लेकर ला परवाह रहे हैं, लेकिन आपको समय रहते, इनमें आगई दूरी को कम करने क लिए कदम उठाने चाहिए, वर्टिकल बार आपके पार्टनर ने आपके मुश्किल समय में आपका काफी साथ दिया है, लेकिन आप उसी उत्साह से उनका साथ नहीं दे पाएं हैं, वो केवल अपने साथी की कमियां ढूनने में लगे रहे, वर्टिकल बार आपने अभी मेहनत और समरपन का फल मिलेगा, आप आज वित्तिय योजना के बारे में जानेंगे, निवेश करने से पहले सही योजना पर अपने मित्रों और सहयोगियों से सलाह ले, प्रस्ताव, आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है, आपका दिन ओन फिस में अच्छा रहेगा, त और वृत्ति को नियंतरण में रखें, यह आपके खिलाफ जा सकती है, अपना दिमाग खुला रखें, आपको किसी करीबी से कोई अपरत्याशित खबर मिल सकती है, तथा आप काफी सخت हैं, और अपने खाने और एकसरसाइज के मामले में हद से गुजर जाते हैं, यह भी ध इस वरीर को सामानन्य से अधिक तकलीफ देने से, और भी कई समस्याएं पैदा हो सकती हैं,